बहुत बढ़िया बारिश हो रही है, आवाज़ आ रही होगी शायद से तो।
तो my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और सुबह का मेरा काम जो है वो ख़त्म हो चुका है, प्रांशु स्कूल जा चुका है और लंच वगैरह दे के उसको फ्री हो चुकी हूँ। बाकी मेरा नहाना, कपड़े धोना ये सब हो चुके हैं और अभी मैं नहा के भी आ चुकी हूँ। तो मैंने सोचा अपने ब्लॉग की स्टार्टिंग कर देते हैं। और जो मैंने कल चटनी बनाई थी ना, और प्रांशु उसके साथ में पराठे लेके गया है, सब्जी भी लेके गया है साथ में, आलू की, सूखे आलू की सब्जी और चटनी लेके गया है, जो कि उसको चटनी इतनी पसंद आई, वो मतलब उसे ना याद नहीं रहती कि कौन सी वाली चटनी। तो कई बार से ना मुझसे कह रहा था, मम्मी आपने एक बार जो पहले जो चटनी बनाती थी वो अब नहीं बना रही हैं। तो बीच में जैसे बोला उसने, मैंने धनिए की चटनी बना दी, कभी किसी चीज़ की, लेकिन ये वाली चटनी मैंने बहुत टाइम बाद बनाई तो उसे ना याद नहीं आ रहा था कि कौन सी वाली चटनी। तो अब मैंने बनाई ना उसको, तो अब बोल रहा है अब याद रखना मम्मी मुझे ये वाली चटनी अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और वो इस स्कूल में भी लेके गया है <laughs> कि मतलब थोड़ा सा बच्चों से भी शेयर करेगा ना, अपना आपस में खा लेते हैं बच्चे। तो चटनी भी लेके गया साथ में, सब्जी भी, तो वो सब मैंने उसको दे दिया है। चटनी तो बना के रखी हुई है, फ्रिज में रखी हुई है, क्योंकि अभी भी है, क्योंकि ये चीज़ें ना ऐसी होती हैं कि कई दिन तक चल जाती हैं, तीन चार दिन के लिए। और ये फ्राई वाली चटनी है तो इसे तो एक हफ्ते भी रख सकते हो, बहुत टेस्टी चटनी लगती है। एक बार आप लोगों से शेयर करूँगी आगे जब भी बनाऊँगी ना तब शेयर।
और मैं आ चुकी हूँ किचन में, और किचन में आने के बाद मैंने सब्ज़ी कट कर ली है, जैसे कि टमाटर हैं, हरी मिर्ची कट कर ली है और तोरई की सब्ज़ी बनानी है तो वो भी कट कर लिया मैंने। और तोरई ना पड़ोस में से आ गई थी ताज़ी ताज़ी, तो मैंने सोचा आज ही बना लेते हैं इसको। और ऑयल रख दिया है मैंने गैस पर गरम गरम करने के लिए। कुकर में बना रही हूँ आज तोरई। और कुकर की भी बहुत अच्छी लगती हैं, जो कि हल्का सा पानी रह जाता है। और इसमें मैं अजवाइन में छोंकती हूँ इसको, तोरई को। और अजवाइन डालने के बाद में उसमें डाल दिया मैंने टमाटर, जो कि तोरई में टमाटर ना बहुत अच्छे लगते हैं। बहुत लोग ना वैसे नहीं डालते हैं, लेकिन मुझे बहुत अच्छे लगते हैं तोरई की सब्ज़ी में टमाटर, हरी मिर्च डालो, बहुत अच्छे लगते हैं। उसके बाद मसाला, वही हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची और ये सब डालने के बाद मैं डाल दूँगी नमक, जो कि नमक होगा ना हमारे टमाटर जो है गला देगा। तो इनको कर दूँगी अच्छे से मिक्स। और मिक्स करने के बाद में ना थोड़ी देर के लिए इसको ढक कर रख दूँगी, क्योंकि ढकने से क्या होता है हमारे मसाले जो हैं गल जाते हैं और ऑयल जो है अलग होने लगता है। तो इसको देखो ये टमाटर वगैरह ना गल चुके हैं, तो इसको थोड़ा सा मैश करने के बाद में ना जो तोरई हैं उनको भी ऐड कर दूँगी इसमें।
और इसको फिर से इनको सबको मिक्स कर लूँगी, क्योंकि ये है ना थोड़ा सा हाथ इसको मिक्स कर लो ना तो सारा मसाला ना इसमें मिल जाता है। तो इस तरीके से मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इनको। और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। मैंने पहले ही साबुत जैसे छीलने के बाद में ना साबुत जो होती हैं उनको धो लिया था और बिल्कुल पानी नहीं डालूँगी इसमें बिल्कुल भी, और फिर भी पानी हो जाएगा देखना बनेगी तब। और उसके बाद मैं ढक्कन लगा के रख दूँगी थोड़ी देर के लिए। तो मेरी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। दो सीटी लगाई थी मैंने और सब्ज़ी बहुत अच्छे से बन चुकी है। तो देखिए हो गई ना पतली पतली, कढ़ाई में बनाते हैं तो बिल्कुल सूख जाती हैं। और इस तरीके से अब मैं इसको भी तुरंत की तुरंत खाली करके रख दूँगी, जो कि बर्तन वगैरह होते हैं ना उनको साफ़ कर लूँगी। और देखो बहुत टेस्टी तोरई बन के तैयार हो चुकी हैं। वैसे तोरई बहुत लोगों को पसंद नहीं आती, लेकिन इस तरीके से बनाओगे ना तो बहुत अच्छी लगेंगी। और उसके बाद में बाकी काम मेरा हो चुका था, तो फिर मैंने सोचा चलो ये मिर्ची आई हुई हैं, कल बच्चे लेके आए थे तो इनको बना लेती हूँ। और इनको बना रही हूँ मैं दो तरीके से, एक तरीके मतलब प्याज वाली और बिना प्याज वाली। तो बिना प्याज वाली पहले मैं बना चुकी हूँ और इधर बना रही हूँ मैं प्याज वाली। तो इसमें मैंने डाल दिया है राई दाना, राई और हींग डाल दी है, क्योंकि ये मतलब प्याज वाली बननी है तो इसमें मैं हींग डाल सकती हूँ। और इसमें प्याज ऐड कर दिए तो ये भुनती रहेगी। उधर मैंने दूसरे उससे मतलब चाकू से ही चला रही हूँ उसको अच्छे से, तो उधर वो भी। और ये ककरौंदे डाल के बना रही हूँ मैं, तो थोड़े से ककरौंदे डाल के ना वो दूसरी वाली बना दी है मैंने, सिंपल वाली। और ये प्याज वाली बनानी है तो बच्चों को ना बहुत मन था कि मम्मी प्याज वाली वो बना दो, क्योंकि अलग दो तरीके से करनी पड़ती है ना, थोड़ा सा हो जाता है कभी कभी। तो मैंने वो बना ली है मतलब दोनों तरीके से। और इसमें मैं प्याज जो है ब्राउन हो चुकी है और उसके बाद में मसाले डाल दूँगी, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची नहीं है ये, ये है कलर वाली लाल मिर्ची, तो उनको डाल दिया। और थोड़ा सा डाला है मैंने जो सौंफ होती है ना, सौंफ पाउडर, वो डाला है इसमें, बहुत टेस्ट आता है सौंफ से। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसमें नमक भी ऐड कर दूँगी। नमक डालने के बाद में मिक्स करके ये थोड़ी देर में बन जाती हैं। तो थोड़ा सा टाइम था मेरे पास में, तो मैंने कहा चलो इस काम को भी कर लेते हैं, क्योंकि तोरई की सब्ज़ी है तो जैसे नमक का आटा लगा लूँगी, थोड़ा सा आटा वगैरह वैसे लग चुका है, उसी में मिक्स कर लूँगी। और जैसे किसी को एक आध पनफती लेनी होगी तो वो खा लेंगे, तो बहुत टेस्टी लगती हैं उससे, पनफती बनाओ।
और उधर दूसरी वाली तो बन भी चुकी हैं, उनको मैंने दो पहले बना दिया था ना तो वो, और मैं मतलब जो भी चलाने वाला वो होता है ना उसको अलग ही रखती हूँ बिल्कुल, क्योंकि प्याज नहीं खाते हैं ना मम्मी बाबूजी नहीं खाते हैं, तो फिर मैं अलग ही बनाती हूँ। और वो मैंने खला भी दी हैं, अपना निकाल लिए हैं दूसरे बर्तन में, और ये भी बन के तैयार हो चुकी हैं। एक बार और थोड़ी देर के लिए इसे ढक के रख दूँगी, इस तरीके से चला के ना एक बार और रखूँगी, दो बार में ये बन के तैयार हो जाती हैं, बहुत टेस्टी सी। और हरी मिर्ची से पनफती और रायता बनाओ साथ में, बहुत टेस्टी लगता है। ये सिंपल सा गांव का देसी खाना जो कि मुझे बहुत पसंद आती हैं इस तरह की चीज़ें, और जब मुझे पसंद है तो बच्चों को भी पसंद है। <laughs> तो देखिए कितनी अच्छी सी हरी मिर्ची बन के तैयार हो चुकी है। और इनका थोड़ा सा कलर अलग लग रहा है क्योंकि प्याज की वजह से, क्योंकि उनमें प्याज पड़ी हुई है, इसमें प्याज नहीं है। तो ये भी बन चुकी हैं और ये भी बन चुकी है। सब्ज़ी तो पहले ही तैयार कर दी थी, सब्ज़ी आटा वगैरह पहले ही तैयार कर दिया था। और मैं खाना वाना बना लूँगी और उसके बाद
अच्छा। हम्म, सही है।
और मैं किचन का काम करके फ्री हुई थी और देखिए बारिश शुरू हो गई। और ये प्रांशु ना बिल्कुल भीगता हुआ आया बारिश में, सारा पूरा इसका बैग और सब कुछ भीग चुका। और ये नहा रहा है आराम से बारिश में कि जब मैं भीग ही चुका हूँ तो मैं फिर नहा लेता हूँ। मैंने कहा चल नहा ले, एक बार तो छत पे भी नहा के आ गया, फिर बाहर आ गया ये घूमते फिरते। और मैं थोड़ा सा मैंने कहा मैं आप लोगों को भी दिखाऊँ कि बारिश बहुत अच्छी बारिश हो रही है। तेज़ हुई थी और थोड़ी देर ही हुई, ज़्यादा देर तक नहीं हुई, और थोड़ी देर में ही ये बंद हो गई थी फिर। और ये देखिए मेरे शाम के टाइम मेरे कमरे की हालत, जो कि अभी देखिए चारों तरफ कहीं बोतल पड़ी हुई है, कहीं गिलास रखे हुए हैं, बर्तन रखे हुए हैं, किताब कॉपी फैली हुई है, इस तरीके से पूरा फैला हुआ है अभी रूम। ऐसा नहीं है इधर दोपहर मैंने कपड़े तह बना के आज मैं भी इन्हें रखने के लिए नहीं गई और ऐसे ही रखे हैं और ऐसे ही हो जाता है। अभी ये थोड़ा सा उठी हूँ मैं और अभी इसे सेट करती हूँ थोड़ा सा, और ये सामान भी हटाती हूँ। तो देखो माचिस का पैकेट लाया था कल, कुछ सामान में ना पैसे रह गए थे दुकान वालों पे, तो ये बोला कि मैं पैकेट ही ले आया पूरा। तो मैंने कहा चलो सही है, ये मंदिर में थी भी नहीं तो इस वजह से ना। और सब कुछ ऐसे फैला पड़ा है। अभी ये बर्तन वगैरह ना सब किचन में उठा के रख के आऊँगी, ये किताब कॉपी इनकी रखूँगी उठा के, बच्चों की।
और अभी मेरी सब कुछ साफ़ सफाई हो चुकी है, जैसे कि मुझे झाड़ू पोछा भी लगाना पड़ा, पोछा भी लगाना पड़ा। बारिश हो जाती है ना तो पूरे आंगन में और हमारा जो जीना है ना उसमें से पूरा पानी पानी हो जाता है और मिट्टी भी बहुत आ जाती है, आजकल रेता बहुत आ रहा है। तो वो सब गंदगी साफ़ करके और फिर देखो ये काम भी करना पड़ा मुझे, ये कपड़े तो अभी मैंने इधर ही फैला लिए हैं क्योंकि ये पंखे में सूख जाएंगे, रात को सुबह स्कूल जाएगा तो रात को ना इन पर प्रेस कर दूंगी, थोड़े हवा से सूख जाएंगे। और ये काम मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता शाम के टाइम ना, जैसे कि कपड़े धोना, लेकिन आज मुझे ये भी करना पड़ गया क्योंकि पूरे बारिश में भीग गया था बिल्कुल। और सब कुछ बैग वगैरह सब धोने पड़े हैं मुझे। देखो बैग भी सूखा सूख रहा है उधर, और लंच बॉक्स वगैरह जितने भी सारे कपड़े <laughs> सब कुछ बिल्कुल भिगा के लाया था, शूज वगैरह सब कुछ धोने पड़े हैं इसके। तो ये काम किया मैंने क्योंकि एक तो वाइट ड्रेस है इसकी और एक ये ग्रे वाली ना पैंट एक ही है, शर्ट तो है इसके पास लेकिन ग्रे जो पैंट है ना वो एक ही है, और जो थी इसके पास एक और एक्स्ट्रा वो थोड़ा सा टाइट हो गई है, तो इस वजह से मुझे ये धोने पड़े कपड़े। और ये काम मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कपड़े धोना, जैसे सुबह सुबह ना जैसे नहाते टाइम तो कितने भी कपड़े धुलवा लो और शाम को ना, लेकिन फिर भी मैंने धो दिए ये कपड़े बैठ के, क्योंकि स्कूल की वजह से, क्योंकि स्कूल जाना है <laughs> स्कूल की। और बाकी पता है लंच वगैरह ना सब कुछ देखो लंच पड़ा हुआ है ना, ये सब भी गीला हो गया था तो ये भी मैंने धो के बिल्कुल सुखा दिया है। और मशीन में ड्राई किए थे कपड़े तो उनके साथ ही ये भी रख दिया था ऊपर, तो ये भी सूख गया उसमें मशीन में। और चलिए तो मैं इस वीडियो का यहीं पर एंड करूँगी। आई होप वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चलिए फिर बाय बाय।